आज की वीडियो में हम दो कीटनाशकों के बारे में बात करेंगे। एक कीटनाशक का नाम है lapidos और दूसरे का नाम है barroz. दोनों ही adama कंपनी के कीटनाशक हैं। दोनों कीटनाशक किसान भाइयों के बीच में काफ़ी चर्चित भी हैं, लेकिन आपको इसमें से कौन सा डालना सही रहेगा, डालने में अंतर क्या है, क्या-क्या प्रक्रियाएं हैं डालने में, क्या सावधानियां रखनी हैं और एक दूसरे से दोनों अलग कैसे हो जाते हैं, तो आज की इस वीडियो में हम इसी पे बात करने वाले हैं। चलिए पहले हम बात करते हैं lapidos की। तो किसान भाइयों, adama कंपनी का lapidos कीटनाशक एक सिस्टेमिक कीटनाशक है और lapidos के साथ साथ adama कंपनी का ही इन्फ्यूज नाम से भी एक कीटनाशक मिलता है। दोनों का सेम फार्मूला है। हो सकता है कि मार्केट में अलग-अलग क्षेत्र के लिए ये अलग-अलग ब्रांड नाम दिए गए हों, लेकिन मार्केट में अगर आपको lapidos नाम से मिलता है या इन्फ्यूज नाम से मिलता है तो दोनों एक ही प्रोडक्ट हैं, क्योंकि दोनों में ही क्लोएंट्रानिलिप्रोल 0.4% जी आर का फार्मूला मिलता है, जो adama कंपनी के अतिरिक्त दूसरी और बहुत सी कंपनियों के प्रोडक्ट मिल जाते हैं, जो कवर नाम से धनुका बेचती है, फर्टेरा नाम से एफएमसी बेचती है, या और भी कंपनियां अलग-अलग नाम से इस प्रोडक्ट को बेचती हैं, यानी इस केमिकल वाले प्रोडक्ट को बेचती हैं। नाम उनके कंपनियों के अनुसार अलग-अलग होते हैं। वहीं यदि हम barroz की बात करें तो barroz दोस्तों adama कंपनी का इकलौता ऐसा प्रोडक्ट है जो केवल अभी adama कंपनी के द्वारा ही फार्मूला अपनाया गया। हो सकता है कि दूसरी कंपनियों के भी आते हों, लेकिन हमें उसकी जानकारी दोस्तों इंटरनेट पर नहीं मिली, क्योंकि barroz में जो है आपको कार्टाप हाइड्रोक्लोराइड 7.5% मिलता है, उसी के साथ में इमामेक्टिन बेंजोएट 0.25% जी आर फार्मेशन में मिलती है। अब दोनों की पैकिंग में अंतर है, क्योंकि lapidos या इन्फ्यूज की बात करें तो ये 4 किलोग्राम का पैकेट मिलता है, वहीं barroz नाम के कंपनी का 3 किलोग्राम पैकेज मिलता है। इसके पीछे का कारण है क्योंकि धान की फसल में अगर आप lapidos या इन्फ्यूज डालते हो तो 4 किलोग्राम प्रति एकड़ डालने की ज़रूरत पड़ेगी। वहीं यदि barroz आप डालते हो धान की फसल में तो 3 किलोग्राम मात्रा डालनी पड़ेगी। डालने को लेकर के हम आगे बात करेंगे, लेकिन उसके पहले कुछ चीज़ें जो आपके लिए ज़रूरी हैं वो बता देते हैं। देखिए, lapidos या इन्फ्यूज जो है एक सिस्टेमिक कीटनाशक है जो ग्रुप 28 का है और इसको केवल आप फसल में एक बार ही डाल सकते हो। वहीं barroz की बात करें तो barroz में कार्टाप हाइड्रोक्लोराइड और इमामेक्टिन बेंजोएट जो फार्मूला है इसको भी कंपनी द्वारा यही बताया गया है कि आप एक ही बार इसको डाल सकते हो, दोबारा डालने की ज़रूरत आपको नहीं पड़ेगी या दोबारा आपको नहीं डालना है। तो दोनों को आप अपने धान की फसल में एक बार ही डाल सकते हो। अब हम यदि बात करें कि किन किन फसलों में डाला जा सकता है, तो देखिए जो lapidos या इन्फ्यूज आता है इसमें क्लोएंट्रानिलिप्रोल है, तो धान के अतिरिक्त गन्ना, टमाटर या अन्य बहुत सी फसलों में डालने के लिए इसको बताया गया है। लेकिन वहीं यदि हम barroz की बात करें तो barroz के बारे में बताया गया है कि केवल इसको आप धान की फसल में डाल सकते हो, दूसरी फसल में नहीं डाल सकते हो। बाकी दोस्तों ये ऐसा फार्मूला है कि धान के अतिरिक्त गन्ने में भी डाला जा सकता है, क्योंकि ये तना छेदक जो कीट होता है आपको lapidos डालने पर भी कंट्रोल मिल जाएगा और barroz डालने पर भी कंट्रोल मिल जाएगा। दोनों सिस्टेमिक ढंग से काम करते हैं, तो वहीं barroz जो है सिस्टेमिक और कॉन्टेक्ट दोनों तरीके से काम करता है। तो कीट की किसी भी अवस्था को barroz जो है आसानी से ख़त्म कर देता है। जबकि lapidos के बारे में बात करें तो अगर तना छेदक पौधे के अंदर लगा है या कीट के कीट संपर्क में आता है, पौधे को काटता है तो उसको ख़त्म कर देता है। बाकी पत्ती लपेटक को भी आसानी से कंट्रोल कर लेता है। बाकी अन्य अवस्थाओं में अगर कोई कीट मौजूद है और पौधे को नहीं काटता है तो वो नहीं मरता है। इस हिसाब से थोड़ा बेटर यदि हम बात करें तो barroz निकल जाता है, क्योंकि संपर्क में भी कीट अगर आता है तब भी मर जाता है। तो दोनों में थोड़ा सा माइनर अंतर है, लेकिन अगर हम इसके डालने की प्रोसेस की बात करें तो वहाँ पर बहुत बड़ा अंतर आ जाता है। देखिए कार्टाप हाइड्रोक्लोराइड और इमामेक्टिन बिन जो एट वाला फार्मूला जो barroz नाम से आपको मिलेगा, इसको डालने के लिए केवल आपको निर्धारित समय दे दिया गया है, उस निर्धारित समय में डाल करके ही अच्छा रिजल्ट आप पाओगे। बाकी अदर टाइम पर डालोगे तो हो सकता है कि इसका इतना अच्छा इफेक्टिव रिजल्ट ना मिले, क्योंकि धान की फसल में स्पेशल इसको डालने को बताया गया है। और अगर आप दक्षिण भारत या पूर्वी भारत के रहने वाले हो तो धान रोपाई से 15 से 25 दिन के बीच में ही डालना है, यानी 10 दिन के बीच में आपको डालना है और दोबारा डालने की ज़रूरत नहीं पड़ेगी। वहीं अगर आप उत्तर भारत के रहने वाले हो तो धान रोपाई के 25 से 35 दिन के बीच में इसको डालना है। हाँ, इतना ज़रूर है कि इसको रेत के साथ भी मिला करके डाल सकते हो या यूरिया के साथ भी मिला करके डाला जा सकता है। इस बात का दोनों में ध्यान रखना है कि खेत में पर्याप्त नमी हो और खेत में 15 से 20 दिन तक नमी बना कर रखना है। इसलिए अगर थोड़ा पानी भी आप भर देते हो तो दोनों सिस्टेमिक ढंग से काम करते हैं तो और भी अच्छा रिजल्ट आपको मिल जाएगा, क्योंकि मिट्टी के अंदर जा कर के जड़ों के माध्यम से भी ये अंदर चले जाते हैं, जीआर फार्मूलेशन में है तो इसलिए आपको मिट्टी में ही डालने की ज़रूरत पड़ेगी, स्प्रे नहीं किया जा सकता है। बाकी दोनों में थोड़ा और अंतर है किसान भाइयों कि इसको अगर आप lapidos डालते हो तो ग्रुप 28 का है, इसको आप दोबारा नहीं डाल सकते हो, जबकि barroz के बारे में बताया गया है कि इसको दोबारा डालने की आवश्यकता आपको नहीं पड़ेगी। थोड़ा प्राइस के बारे में बात करते हैं तो अगर आप lapidos यानी adama कंपनी का lapidos या इन्फ्यूज लेते हो तो नौ सौ रुपये से लेकर के नौ सौ पचास रुपये के बीच में आपको मार्केट में आसानी से मिल जाता है। वहीं barroz की बात करें तो barroz तीन किलो की पैकिंग में भी आता है और इसका प्राइस भी थोड़ा हाई हो जाता है। तीन किलो की पैकिंग में ये आपको मार्केट में एक हज़ार रुपये से बारह सौ रुपये के बीच में मिलेगा, जबकि lapidos जो है ये आपको नौ सौ रुपये के आसपास मिल जाता है। और अगर आप adama कंपनी का lapidos नहीं डालते हो तो सेम इसी फार्मूले का कवर, फर्टेरा या दूसरी अन्य कंपनियां बनाती हैं तो वो आपको सस्ते भी मिल जाते हैं। सात सौ आठ सौ रुपये के आसपास प्रति बैग चार किलो का आपको मार्केट में मिल जाता है। तो दोस्तों ये तो जानकारी रही lapidos और barroz के बारे में। उम्मीद करता हूँ कि अगर आप इसमें से कोई दवा डालना चाहते हो तो समझ में आ गया होगा कौन सा आप डाल सकते हो, कौन सा बेटर रहेगा। हमारी तरफ से यदि बात की जाए तो दोस्तों lapidos डालना थोड़ा बेटर रहेगा, क्योंकि इसमें का क्लोरेंट्रानिलिप्रोल जो है वो थोड़ा लंबे टाइम तक काम करेगा। वहीं पर यदि barroz की बात करें तो इसमें कार्टाप हाइड्रोक्लोराइड और इमामेक्टिन बेंजोएट है। हालांकि ये भी ज़बरदस्त फार्मूला है, अच्छा काम करता है, लेकिन थोड़ा हो सकता है कि ये थोड़ा कम टाइम तक काम करे। और चूँकि केवल इसको अकेले धान में ही डाल सकते हो तो दूसरी फसल में आप नहीं डाल सकते हो। यदि आपके पास ये प्रोडक्ट बच जाता है किसी कारण से तो उसको आप दूसरी जगह कहीं ये नहीं यूज कर पाओगे। जबकि अगर आप lapidos लेते हो तो आप दूसरी फसलों में भी इसको डाल सकते हो। उम्मीद करता हूं दोस्तों जानकारी आपको अच्छी लगी होगी। अच्छी लगी है तो वीडियो को लाइक और दूसरे भाइयों तक शेयर कर दीजिएगा। मिलते हैं नए वीडियो के साथ। धन्यवाद।